किसान भाइयों, गेहूं की बुवाई के समय एक ज़रूरी काम किसानों को करना है, यानी कि गेहूं की पैदावार को बढ़ाने का मूल मंत्र आपको बता रहा हूँ। अगर बुवाई के समय इस तरीके को आपने अपना लिया, निश्चित तौर पर पैदावार में 25 से 30 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी होगी। किसान भाई जल्दबाजी में गेहूं की बुवाई तो कर देते हैं, बुवाई के समय सही खाद या जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उनका भी प्रयोग कर लेते हैं, लेकिन अंत में गेहूं का उत्पादन उम्मीद से कम निकलता है। किसान भाइयों, इस वीडियो में जो भी जानकारी मिलेगी गेहूं की खेती में बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो अगर पसंद आता हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और अन्य किसान भाइयों तक भी शेयर करें। भाइयों, इस समय पर गेहूं की बुवाई चल रही है। बुवाई के समय आपको एक तरीका अपनाना है, जो गेहूं की बीज दर आप डालते हैं, जो भी वैरायटी आप लगा रहे हैं, जैसे कि आप अगर घर का बीज लगा रहे हैं, कोई भी रिसर्च किस्म लगा रहे हैं या कोई भी बढ़िया सी वैरायटी लगा रहे हैं, तो उस वैरायटी की पूरी जानकारी आपको पता होना चाहिए। जैसे कि आप लगा रहे हैं एच आई सत्यासी उनसठ पूसा तेजस गेहूँ। इस गेहूं की अगर आप बुवाई कर रहे हैं तो इस गेहूं की जो बीज दर है वो प्रति एकड़ 50 से 55 केजी तक आपको डालना है, यानी कि अन्य वैरायटियों की तुलना में 10 से 12 किलो बीज ज़्यादा डालना है। इस वैरायटी में फुटाव नहीं आता है, इसलिए किसान भाई अगर जानकारी के अभाव में इस वैरायटी की सघन बुवाई नहीं करेंगे तो अंत में कुछ भी कर लें पैदावार कम निकलेगी। इसके अलावा कुछ बढ़िया वैरायटियां जिनमें फुटाव ज़्यादा आता है, कल्ले ज़्यादा निकलते हैं, तो उन वैरायटियों की बीज दर थोड़ी कम डालना चाहिए ताकि पौधे में पर्याप्त मात्रा में फुटाव हो सके, पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले और शाखाएं निकले, जिससे बालियां अधिक आए और पैदावार ज़्यादा निकले। अधिकतर किसान भाई जल्दबाजी में गेहूं लगाते हैं, वैरायटी के अनुसार बीज दर नहीं रखते हैं, जिससे आगे चलकर गेहूं की फसल के पौधे खेत में कम नज़र आते हैं, या तो गेहूं में फुटाव नहीं होता है, अगर फुटाव होता है तो उम्मीद के मुताबिक नहीं होता है, जिससे अंत में कुछ भी करने के बावजूद भी किसान भाइयों को गेहूं का उम्मीद से ज़्यादा उत्पादन नहीं मिल पाता है। किसान भाइयों, अगर आप भी गेहूं की कोई भी वैरायटी लगा रहे हैं, उस वैरायटी की पहले जानकारी ज़रूर लें कि उस वैरायटी में कितना फुटाव आता है, प्रति एकड़ कितना बीज डालना चाहिए, सघन बुवाई करना चाहिए, सघन बुवाई नहीं करना चाहिए, वैरायटी किस प्रकार से तैयार होती है, इन सब बातों की जानकारी आपको होना चाहिए। किसान भाइयों, अगर बुवाई के समय आपने बीज दर का ध्यान रख लिया तो निश्चित तौर पर 100% गारंटी है आगे चलकर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। किसान भाइयों, इस बात का अगर बुवाई के समय आपने ध्यान रखा तो निश्चित तौर पर पिछले साल के मुकाबले इस साल गेहूं का उत्पादन ज़्यादा निकलेगा। किसान भाइयों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और इस वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।